उन्होंने हमारे हिंदू सिस्टम में तेल की रस्म जब निभाई जाती है। रा, रा, रामगढ़ थाने में मेरा मानना शायद तेरह मार्च 2022 या इक्कीस की बात है। रामगढ़ थानों में उन्होंने तेल की संस्कार कराई। एसडीओ कोर्ट में एक लेख लिखा हुआ था, न्याय की परिभाषा वो दे सकता है जिसके साथ कभी अन्याय हुआ हो।
कहते हैं कि नाम और इज्जत कमाया जाता है, वो हर किसी को आप जाकर बताते नहीं हैं, लेकिन नाम और इज्जत जब आपकी धरती के ऊपर लोग बताते हैं, किस्से सुनाते हैं, उससे पता चलता है कि आपने कितना काम किया है लोगों के लिए। आज हम kirodi lal meena की धरती यानी कि Meena high court पर खड़े हैं और यहाँ से हम आपको सुनाने वाले हैं बाबा के वो अनसुने किस्से जो आपने कहीं नहीं सुने होंगे। उनके जीवन की संघर्षपूर्ण कहानियाँ इसमें होंगी और किस्से होंगे जो आपने नहीं सुने होंगे। कुछ लोग कहते हैं कि बाबा ने ऐसा क्या कर दिया जो इतना नाम कमा लिया, वो आज हम आपको इस वीडियो में सुनाने वाले हैं, इसलिए बने रहेगा आखिर तक मेरे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा। आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan samvad और मेरे साथ यहां पर आ, Meena high court पर कुछ लोग मौजूद हैं जो सीधे सीधे आपको कुछ अनसुने किस्से सुनाने वाले हैं। भाई साहब, आपका नाम क्या है?
गौरीशंकर शर्मा है।
गौरी शंकर जी, मैं जानना चाहूँगी कि आप kirodi lal meena जी के आ, कितने करीब हैं और ऐसा कौन सा किस्सा है जो आप हमारे दर्शकों के साथ शेयर करना चाहेंगे?
kirodi lal meena जी के राजस्थान पूर्वी rajasthan का बच्चा बच्चा उनके करीब है। kirodi lal meena जी पूर्वी rajasthan में कहा जाए तो राजनीति में गरीबों के मसीहा, भगवान कोई देखा तो नहीं है लोगों ने, अगर राजनीति राजनीतिक रूप में अगर किसी व्यक्ति को एक छोटा सा उदाहरण मैंने अभी यहाँ एसडीओ कोर्ट में एक लेख लिखा हुआ था, न्याय की परिभाषा वो दे सकता है जिसके साथ कभी अन्याय हुआ हो। और पूर्वी rajasthan का नहीं, मैं कहूँ तो rajasthan का बच्चा बच्चा जिसके साथ कभी अन्याय हुआ हो और जिसने किरोड़ी लाल जी की शरण ली हो, वो अन्याय की परिभाषा दे सकता है। लेटेस्ट उदाहरण मैं आपको दूंगा। दो साल पहले rajasthan में कांग्रेस की सरकार थी, निकटतम विधानसभा हमारा लालसोट लगता है, तत्कालीन विधायक और rajasthan सरकार के मुख्यमंत्री, देखा जाए तो दूसरे मुख्यमंत्री प्रसाद लाल मीणा जी थे जो चिकित्सा मंत्री थे, उनके विधानसभा क्षेत्र में दो दलित बच्चियों का विवाह संस्कार होना था और उस विवाह संस्कार में कुछ सामाजिक कंटक रोड़ा बने हुए थे। मैं प्रत्यक्ष गवाह हूँ, डॉक्टर साहब दिल्ली जा रहे थे, यहाँ लोग आए, उन्होंने डॉक्टर साहब के यहाँ गुहार लगाई। डॉक्टर साहब ने बिना किसी सोचे समझे, मेरा व्यक्तिगत मानना उस अगर कोई दूसरा नेता होता तो कलेक्टर को तलब करता, एसडीओ को तलब करता, एसपी को कहता। डॉक्टर साहब ने किसी सरकारी तंत्र में बिना फंसे हुए सीधे रामगढ़ पचवारा थाना गए, पुलिस ने जब तक आश्वासन दिया उन्होंने इंतज़ार नहीं किया और एक हिंदू पद्धति के अनुसार विवाह होना चाहिए, उसकी रीति रिवाज निभाने के लिए उन्होंने हमारे हिंदू सिस्टम में तेल की रस्म जब निभाई जाती है। रा, रा, रामगढ़ थाने में मेरा मानना शायद तेरह मार्च 2022 या इक्कीस की बात है, रामगढ़ थानों में उन्होंने तेल की संस्कार कराई, तेल पूजने का संस्कार वो कराया। एक ही मानिए वो बच्चियाँ जिनके विवाह में कोई रोड़ा अटका और इमीडिएट पूरा प्रशासन उनके खिलाफ और डॉक्टर साहब ने उनकी ऐसी मदद की, इससे अच्छा कोई उदाहरण नहीं हो सकता।
तो सुना आपने, ये किस्सा आपके भी रोंगटे खड़े कर सकता है। ऐसा किस्सा आपके सामने इन्होंने शेयर किया है गौरी शंकर जी ने। देखिए, नेतागिरी और नेतागिरी करना सबकी आदत होती है नेताओं की, लेकिन kirodi lal meena बहुत अलग हैं उनसे। वो दूसरों की जो समस्याएं होती हैं उन्हें अपनी समस्या मानकर उसका निवारण करते हैं और ऐसा ही एक किस्सा इन्होंने सुनाया है। मैं आपसे और जानना चाहूँगी कि जिस तरह से आपने ये किस्सा शेयर किया, उस तरह से राजनीति में भी अगर कोई ऐसा आपके सामने कुछ हुआ हो, क्योंकि देखिए kirodi lal meena युवाओं के साथ युवा बन जाते हैं, इतने बुजुर्ग होने के बावजूद भी कोई उम्र का लिमिट नहीं है उनके पास, वो हमेशा अपने पास में आए हुए हर इंसान की मदद करना जानते हैं। तो कोई राजनीति से जुड़ा हुआ किस्सा आपके पास है?
2004 में तीन में गहलोत सरकार थी तो तत्कालीन विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रवीण तोगड़िया जी का यहाँ आना हुआ था। मैं उसमें शहर था। तोगड़िया जी ने बिना किसी राजनीतिक भेदभाव के त्रिशूल दीक्षा का कार्यक्रम बांदीकुई में करना था। सरकार की हटता और सनातन धर्म के विरोध करते हुए हमारे विश्व हिंदू परिषद के कुछ कार्यकर्ताओं को पुलिस ने उठा लिया था। तोगड़िया जी की शिकायत से बाहर चले गए। प्रशासन ने उनके साथ बहुत बदतमीजी से पेश आए। वो तीन कार्यकर्ता अब शायद वो उनमें से तत्कालीन चेयरमैन प्रभु जी डंगाइस थे, वो है नहीं इस दुनिया में। सत्यनारायण जी जैमन हैं, भूपेंद्र जी सैनी हैं, प्रहलाद जी शास्त्री हैं। वो कार्यकर्ता जिनको पुलिस दिन भर घुमाती रही, डॉक्टर साहब को रात को 11 बजे मालूम चला कि मेरे कार्यकर्ताओं को पुलिस ने उठा लिया है। डॉक्टर साहब रात को 12 बजे कोलवा थाने पहुंच गए और वहां से सीधा चेतावनी दे दी तत्कालीन गृह मंत्री प्रद्युम्न सिंह जी को, ये मेरे कार्यकर्ता हैं, इनके साथ अन्याय नहीं बख्शा जाएगा। वो कार्यकर्ता डॉक्टर साहब को नहीं भूल सकते जीवन पर्यंत।
जी। तो देखा आपने, सुना आपने कि अपने कार्यकर्ताओं के लिए, अपने से जुड़े हर व्यक्ति के लिए, हर समाज के लिए kirodi lal meena हर समय, चाहे से दिन हो या रात हो, हमेशा अवेलेबल हुए हैं। अपना निजी काम छोड़कर जनता के लिए काम करवाना, फिर चाहे से वो थाने में बैठे रहना हो, फिर चाहे से वो सड़कों पर बैठे रहना हो, ये सब करने के बाद kirodi lal meena ने वो इज्जत कमाई है, वो नाम कमाया है जो आज पूर्वी राजस्थान में बच्चा बच्चा जानता है। तो कैसे लगे आपको ये अनसुने किस्से बाबा के जीवन से, बताइएगा ज़रूर, कमेंट बॉक्स में रखिएगा अपनी राय और ऐसे ही वीडियोस के लिए देखते रहिएगा rajasthan samvad। कैमरामैन करण शर्मा के साथ चेतना शर्मा, नमस्कार।